मैं ख्वाब में देखा आप एक कुआं में बैठा था, वो सहाबा बोला था।
अच्छा, यहाँ पे दो रकात नफल नमाज पढ़ना जैसे कि उम्रा वो हज करना। तो शुक्रान, हाँ thank you thank you.
शुक्रान शुक्रान शुक्रान।
अपनों को भी दिखाइए कि ये इस्लाम का पहला मस्जिद है। ये अभी आप जो आप सामने देख रहे हैं ये है masjid quba, इस्लाम का ये पहला मस्जिद है। आज हम इसको हम जा रहे हैं विज़िट करने के लिए और इंशाअल्लाह ताला हम लोग यहाँ नफल नमाज भी पढ़ेंगे। अब हम लोग पहुँच गए हैं masjid quba. यहाँ पे आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम शनिवार को नमाज़ पढ़ने आए थे और आज शनिवार है, बहुत ज़्यादा ही लोग आए हुए हैं यहाँ पे। यहाँ पे दो रकात नफल नमाज़ पढ़ना जैसे कि उम्रा वो हज करना। तो अल्लाह ने फरमाया कि ये बहुत, वैसे तो पूरा ये मदीना पाक ज़मीन है, लेकिन जब आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मक्का से हिजरत करके मदीना आए तो ये वो जगह है जहाँ पे अलग अलग हदीसों में आती है ग्यारह दिन चौदह दिन यहाँ पे रहे थे वो। तो हम चल रहे हैं अंदर और आपको दिखाते हैं यहाँ के खूबसूरत मस्जिद। और ये बहुत ही आला मस्जिद है, बहुत बड़ी मस्जिद है। आइए इंशाअल्लाह हम आपको अच्छे से दिखाते हैं, ये सारे ज़ियारत कराते हैं आपको। यहाँ देख सकते हो बहुत भारी तादाद में लोग आए हुए हैं और ये बाहर भी ये जय नमाज लगा हुआ है, पानी पीने की व्यवस्था है। और हम अब चल रहे हैं मेन गेट से अंदर की तरफ। ये अब हम लोग masjid quba के अंदर जा रहे हैं। माशाअल्लाह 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 माशाअल्लाह। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कितने लोग आए हुए हैं माशाअल्लाह। अब हम लोग एक साइड चप्पल को निकालेंगे। यहाँ चप्पल निकालने के लिए जगह बनाई गई है, आप कहीं भी निकाल सकते हैं। हम लोग आप यहाँ इसे निकाल के फिर यहाँ पे मेंस प्रेयर मर्दों के लिए अलग है और औरतों के लिए अलग है। तो हम मर्द हजरात इधर से जाएंगे, तो यहाँ पे हम अपना चप्पल रखेंगे और इंशाअल्लाह ताला अंदर चल के दिखाते हैं आपको। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, अस्सलाम वालेकुम। और ये मस्जिद है और ये किबला है इस तरफ। masjid quba के अंदर में है हम और यहाँ ऐसा लग रहा है हर कोई फरिश्ता है। और यहाँ पे हम लोग नमाज़ अदा करेंगे। ये अंदर में कितना खूबसूरत मस्जिद है। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम यहाँ नमाज़ अदा किए हैं। हाँ आप पढ़ो, आप पढ़ो। हम आप लोग को थोड़ा दिखाकर फिर इंशाअल्लाह हम हम भी नमाज़ अदा करेंगे। ये देखिए, हाँ आप पढ़ लो। ये ये जा रहा नमाज़ पढ़ने के लिए, उसके बाद हम अदा करेंगे। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। यहाँ लोग आराम भी फरमा रहे हैं। यहाँ बहुत सुकून है भाई माशाअल्लाह। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। आप देख सकते हो ये ये यही माशाअल्लाह।
ये पे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऊँटनी पहली यहीं आकर बैठी थी और उन्होंने यहाँ पे चौदह दिन यहाँ गुजारा। और यहाँ के बाद हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जुमा मस्जिद जो आप देखें वहाँ पे रुके। उसके बाद जाके masjid nabawi वहाँ पे जो ज़मीन ख़रीदे और वहाँ पे रहने लगे। अब हम नमाज़ अदा करेंगे और दो रकात, और आप सबके लिए भी इंशाअल्लाह। अब जा रहे हैं हम भी दो रकात नमाज़ अदा करने। और यहाँ नमाज़ पढ़ना यूँ है जैसे कि आप उम्रा कर लिए और हज कर लिए। तो आइए हम नमाज़ पढ़ते हैं और यहाँ का दुआ भी अल्लाह कबूल करता है। तो हम आइए आपके लिए भी दुआ करेंगे। आप तब तक वीडियो शेयर कीजिए और अपने अपनों को भी दिखाइए कि ये इस्लाम का पहला मस्जिद है जहाँ पे आज अल्लाह ने मौका दिया है नमाज़ पढ़ने को। मस्जिदुल कुबा में ये दो अरबी हैं, शायद यमन से हैं या कहीं से हैं, इनको वीडियोस नहीं आ रहा था बनाने, तो इनका हेल्प किए। आइए इनसे हम मिलाते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम।
سلام، شكرا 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 شكرا.
शुक्रिया। हाँ, thank you thank you. शुक्रिया। <laughs> तो शुक्रिया इसलिए बोल रहे हैं कि हमने वीडियो उनको करना सिखाया। तो अब हम लोग अब हम ये ये हजरात जो है हमारे साथ नमाज़ अदा कर लिए, अब हम नमाज़ अदा करेंगे इंशाअल्लाह। उसके बाद मस्जिदुल कुबा में नमाज़ अदा कर लिया, अल्लाह का शुक्र है। और अब हम लोग बाहर की तरफ चल रहे हैं और दूसरा डेस्टिनेशन आपको दिखाते हैं, बने रहे हमारे साथ। ये वज़ू खाना बड़ा यूनिक है, इसको देखने से शीशा लगेगा लेकिन ये यहाँ पे कुछ है नहीं। अभी हम लोग कहाँ जा रहे हैं?
बीरे ग्रास, जन्नत का कुआं बोलते हैं, नबी का कुआं बोलते हैं, अली का कुआं बोलते हैं, एक एक लोग एक एक नाम दिया था, बस नाम बीरे ग्रास है, बीरे ग्रास है।
ब्रेक ग्रास। अच्छा अच्छा अच्छा, बीरे ग्रास है। अच्छा, वहाँ पे फिर अच्छा अभी मिल
वो मीठा पानी मिलते हैं। अल्लाह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बोला था सहाबा, उधर पानी मिलेगा, अच्छा पानी, आप आओ। बोलते नहीं, मैं मेरा आप मेरा ऊंट जिधर बैठेगा मैं उधर जाएगा।
अच्छा अच्छा
बाद में गया था, बताया आ जाओ। अल्लाह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए सहाबा के साथ, बहुत अच्छा पानी मिला।
अच्छा अच्छा
बाद में दो थोड़ा दिन के बाद गया था, मैं ख्वाब में देखा आप एक कुआं में बैठा था। वो सहाबा बोला था कुआं में बैठा था।
अच्छा, हाँ हाँ हाँ
सात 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 अल्लाह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अली रदियल्लाहु अन्हु को वसीयत करा, अल्लाह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वसीयत करा, हम लोग इधर से दुनिया छोड़ देगा, आप इधर से सात सेवन जार से पानी लेके मेरे मेरे को आखिरी गुस्ल दे।
हम्म हाँ। हाँ।
तो अल्लाह रसूल को अली रदियल्लाहु अन्हु इधर से पानी लेके कि आखिरी गुस्ल दे।
अच्छा, वाला ये बगान है, बगान की तरफ।
बागान का साथ जो बोर्ड लगे है ना,
हाँ हाँ हाँ, अच्छा, हाँ हाँ हाँ।
वही गाड़ी।
चलिए हम लोग इंशाअल्लाह नज़दीक चल के दिखाते हैं आपको।
आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस पानी को पिए हैं और इस पानी ये पानी बहुत ही मीठा है। ये कुआं है, इस कुएं के अंदर अभी हम लोग चल रहे हैं और ये अभी खुला हुआ है भाई माशाअल्लाह। और बाहर में बोर्ड लगा हुआ है। ये देखिए ये कितना बड़ा कुआं है भाई वाह। ये देखिए गार्स गार्सवेल, ये अरबिक नेम है, यहाँ पे आप देख सकते हो गार्सवेल। और ये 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 इसको एक और बाउंड्री किया गया है। एक तो इसका रियल कुआं जो है वो अंदर में है इसका। ये देखिए ये बच्चा को देखिए, ये बच्चा को कितना बड़ा अच्छा देखिए। और ये यहाँ पे जाल ये कवर कर दिया गया है, अगर शायद बस शायद पीने को मिले, पता लगाते हैं इंशाअल्लाह, अगर अल्लाह ने चाहा तो मिलेगा ज़रूर। तो आइए और इस तरफ से देखते हैं। आइए आइए माशाअल्लाह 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 माशाअल्लाह। तो ये है वो कुआं जहाँ सबसे मीठा पानी मिलता है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने से है ये कुआं। पता नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने से। पता करो ना कहीं उधर पीने का है क्या?
बंद है किधर
नहीं नहीं वो वो लगाया ना वहाँ पे, कहीं बोर्ड वोर्ड लगाया होगा, नल लगाया होगा शायद। वो तो ऐसे। तो यहाँ पर भी ये मर्द के लिए है और इधर में औरतों के लिए है। तो अभी कोई लेडीज़ है नहीं। अच्छा यहाँ से पानी यहाँ भी अभी नहीं है, पानी अवेलेबल नहीं है। लेकिन जब यहाँ पानी निकल रहा था तो आप इसको ले नहीं जा सकते हैं और ये नहीं कर सकते हैं, बेच नहीं सकते हैं। ये बहुत मीठा पानी है बट हमारे नसीब में नहीं है, शायद अभी ये सूख गया है या पानी का अभी अवेलेबिलिटी नहीं है। यहाँ पे हिस्ट्री लिखा हुआ है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। इसको जो कुआं खोदने वाले का नाम है मलिक बिन अल नहद। ये अभी सारी चीज़ें बंद है, क्लोज़ कर दिया गया है, शायद पानी ना आने की वजह से या कुछ और। यहाँ पे प्रेयर के लिए भी बनाया गया है। ये मस्जिद है, यहाँ पे देखिए ये अंदर में मस्जिद है जो ये भी अभी बंद है। और यहाँ एक ग्लास लगा दिया गया ताकि अंदर में देखा जा सके, लेकिन अभी ये बंद है। और यहाँ पे बंद है, यहाँ पे वज़ू खाना है और ये चीज़ें हैं। तो ये मस्जिद है, देखो अंदर में नहीं क्लोज है,
खुलेगा तब ये
दो बजे के बाद बोला है शायद। देखो टाइमिंग और बाहर में होगा।
तीन बजे
हाँ तो अभी बंद है। अब हम कोई नहीं है यहाँ पे ना, किसको पूछोगे?
खुलेगा तो मैं नमाज मस्जिद बहुत अच्छी है।
हाँ कोई नहीं है।
अभी भी खुलेगा? It will open? No?
ना, ये अभी नहीं, अभी नहीं खुलेगा।
कब खुलेगा?
मगरिब के बाद।
मगरिब के बाद।
हाँ।
आप इधर से हो?
হ্যাঁ, अभी হ্যাঁ,
आप इधर ही? अरे मा...
आप इधर से ही लोकल?
এই মহানবী সাল্লাল্লাহু আলাইহি ইসলাম আর নামাজ পড়তে यहाँ पर।
अच्छा, माशाल्लाह माशाल्लाह।
हाँ
आपने पढ़ा कभी?
हाँ, मैं पढ़ा।
आप पढ़ा?
अभी मैं बात खुला है।
अच्छा, खुलेगा मगरिब बाद। अरे हिंदी माशाल्लाह बंदा अच्छा बोल रहा है और इसी कबीले का है।
अस्सलाम वालेकुम।
अस्सलाम वालेकुम, अस्सलाम वालेकुम। मगरिब के बाद खुलेगा, तब तक हम लोग दूसरे हेरिटेज पे जा रहे हैं। यहाँ पानी भी मिलता है, लेकिन पानी तो नहीं मिला, लेकिन ज़ियारत हो गई और ये बड़ी खुशी की बात है। ज़ियारत करके आप यहाँ पे बाहर में आप देखोगे तो बोर्ड भी लगा हुआ है और ये बाहर से कुछ ऐसा नज़ारा है इसका, तो आप देख सकते हो। अब हम जा रहे हैं फिर हमारी दूसरी जो डेस्टिनेशन है वहाँ हम चलते हैं और आपको दिखाते हैं। आइए देखते हैं कहाँ हमारे टैक्सी ड्राइवर लेके चलते हैं।
जिलेबी का जिलेबी का
माशाल्लाह, पानी ये भी अवेलेबल नहीं है।